दोस्तों, टेलीविजन का सबसे पॉपुलर शो डांस दीवाने थ्री के जो होस्ट है raghav juyal, उनका एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। और ये जो वीडियो है वो डांस दीवाने थ्री का सेट का ही है, उसमें वो चाइनीज बोलते हुए नजर आ रहे हैं। वही असम की एक प्रतियोगी जिसका नाम gunjan sinha है, उनको इंट्रोड्यूस करते हुए नजर आ रहे हैं। इस क्लिप के वायरल होने के बाद लोग उनको हेट्स कमेंट्स कर रहे हैं। वही इस शो को भी जातिवाद वाला शो बता दिया गया है। क्या है पूरा मामला इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। दोस्तों, इस क्लिप को देखने के बाद ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा है कि जो राघव है उन्होंने रियलिटी शो में कुछ गलत बोला हो, लेकिन ये जो शो है वो काफी आलोचनाएं झेल रहा है। वही जो राघव है उनको भी आलोचनाएं झेलनी पड़ रही है। जो लोग है उनको हेट्स कमेंट करते हुए नजर आ रहे हैं। वही इस शो को भी जातिवाद वाला शो बता दिया है। आपको बता दें कि जो raghav juyal है वो इस शो में असम की एक प्रतियोगी है जिसका नाम gunjan sinha है, उनको इंट्रोड्यूस करते हुए नजर आ रहे हैं। वही जो राघव है वो चाइनीज बोलते हैं, तो जितने भी जजेस होते हैं वो ये कहते हैं कि आप क्या बोल रहे हो, हमें पता नहीं चल रहा है। तो वो कहते हैं कि इस शो में सिर्फ एक ही जो प्रतियोगी है वही चाइनीज को समझ पाएगी। और राघव असम की जो प्रतियोगी है gunjan sinha, उन्हें इंट्रोड्यूस करते हुए नजर आ रहे हैं। और ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। और लोग ये कह रहे हैं कि जो राघव है उन्होंने नॉर्थ ईस्ट के जितने भी लोग हैं उनको चाइनीज बोला है और ये शो पूरा का पूरा जातिवाद वाला शो है। और लोग ये भी कह रहे हैं कि जो राघव है उन्होंने नस्लवाद वाली बात करी है और उन्होंने जितने भी असम और नागालैंड और जितने भी नॉर्थ ईस्ट के जो लोग हैं उनको चाइनीज बोला है, जो कि सरासर गलत है। बाकी दोस्तों, इस क्लिप को देखने के बाद ऐसा नहीं लग रहा है कि जो raghav juyal है उन्होंने नॉर्थ ईस्ट के लोगों को चाइनीज बोला है। जैसे ही ये क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो जो राघव है वो Instagram पर लाइव आए और उन्होंने कहा कि मैंने किसी भी प्रकार की लोगों की भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचाया है। वही नॉर्थ ईस्ट के लोगों को उन्होंने चाइनीज नहीं बोला है। उन्होंने ये कहा कि जो प्रतियोगी है gunjan sinha वो ये कहती है कि मैं चाइनीज बोल सकती हूँ। gunjan sinha है वो करीबन छह साल की बच्ची है और वो डांस दीवाने थ्री में प्रतियोगी के रूप में है। कई शो में उन्होंने ये भी कहा है कि वो चाइनीज बोल सकती है, जिसके बाद राघव ने मजाकिया अंदाज में थोड़ी बहुत चाइनीज बोली थी, जो कि एक चाइनीज नहीं थी, और उन्होंने ऐसे ही मजाकिया अंदाज में चाइनीज बोलने की कोशिश की थी और उन्होंने gunjan sinha को इंट्रोड्यूस किया था और ये क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। लेकिन क्लिप देखने के बाद ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा है कि उन्होंने नॉर्थ ईस्ट के लोगों को चाइनीज बोला या फिर ये शो जातिवाद वाली बात कर रहा हो। दोस्तों, इस क्लिप को देखने के बाद आपको क्या लगता है, क्या raghav juyal है उन्होंने नॉर्थ ईस्ट के लोगों को चाइनीज बोला है या नहीं? आप हमें कमेंट में जरूर बताएं। बाकी दोस्तों, इस खबर को देखने के बाद आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।